नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Top Trending GK में। Railway RRB NTPC maths series में आज हम 73 नंबर सेट करने वाले हैं, जिसके अंदर हम 4 मार्च का शिफ्ट 1 का और शिफ्ट 2 का पेपर डिस्कस करेंगे। इससे पहले जितने भी सेट कराए गए हैं वो यदि आपको देखने हैं तो आप प्लेलिस्ट ऑप्शन में जाकर RRB NTPC 2021 all shift maths solution के नाम से प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ आपको योगेश टेलीग्राम मैथ पे मिल जाएगी। और इसके बाद में बात करते हैं आज का पेपर शिफ्ट 1 का स्टार्ट करते हैं। केवल मैथ के इंपॉर्टेंट सवालों को डिस्कस करने वाले हैं।
कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दोस्तों, स्पेशल ग्रुप डी और NTPC CBT-2 exam की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए mock test लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। समय बहुत कम है तो आप डेली एक mock test जरूर लगाइएगा। यहाँ से आपका कॉन्फिडेंस बढ़ने वाला है, टाइम मैनेजमेंट हो गया, एग्जाम में कौन सा सेक्शन वीक है, समय रहते अभी तक आप उसको यदि अच्छी तैयारी नहीं की है तो बूस्ट कर सकते हो। अभी टेक्स्ट बुक पर ऑफर चल रहा है जिसमें यदि आप TTGK Coupon Code यूज़ करते हो तो आपको मैक्सिमम 39 रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा, जिसमें ये ईयरली पास है सारे एग्जाम्स के, चाहे आप SSC की, रेलवे की, बैंकिंग, डिफेंस, यूपीएससी, किसी भी स्टेट लेवल गवर्नमेंट एग्जाम या सेंट्रल लेवल गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हो, एक ही पास में एग्जाम पैटर्न और डैशबोर्ड पर आधारित यहाँ पर mock test अटेम्प्ट कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ये आप टेक्स्ट बुक ऐप और वेबसाइट दोनों पर जाकर इस Coupon Code से मैक्सिमम डिस्काउंट लेते हुए इस डील को ग्रैब कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पर कंटिन्यू कर लेते हैं, देख लेते हैं इन सभी मैथ के क्वेश्चंस का क्या एग्जैक्ट सॉल्यूशन होने वाला है।
तो सवाल नंबर 1 क्या दिया गया है आपको, एक व्यक्ति 32 किलोमीटर की दूरी तय करता है, कितने में, 1 घंटे 20 मिनट के बाद, यानी कि एक आदमी को 32 किलोमीटर की दूरी तय करनी है। उसने 1 घंटा 20 मिनट के बाद क्या देखा कि जो उसके द्वारा तय की गई दूरी थी वो शेष दूरी की 5/7 है। इसका मतलब यानी कि शेष दूरी यदि 7 है तो जो उसने तय की है वो दूरी हो चुकी है 5। कहने का मतलब ये है। तो उसकी चाल हमें बतानी है कि कितनी चाल उसकी कितनी थी ये बतानी है हमें। चाल पूरे टाइम पे सेम रही है, यदि चाल सेम है तो जो रेशियो दूरी का होगा वही रेशियो समय का होगा। यानी कि जो दूरी का रेशियो है वो आपका क्या दे रखा है 5, यानी कि प्रथम, प्रथम दूरी जो तय करता है जितनी उसने तय की है उसके लिए 5 है और जो बची हुई है वो 7 है। तो समय का भी रेशियो इसी अनुपात में हो जाएगा क्योंकि चाल समान है, पाँच अनुपात सात में हो जाएगा, हो चुका है। तो समय भी पाँच अनुपात सात में हो चुका है। अब देखो जितना उसने चला है कितना दे रखा है, 1 घंटा 20 मिनट। इसका मतलब क्या है 80 मिनट। यदि 1 घंटा 20 मिनट को मिनट में चेंज करें तो 80 हो जाएगा और 60 से डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा, ये आपका 4/3 घंटे आ जाएगा। यानी कि जो ये 5 समय है ये किसकी वैल्यू है, जितना उसने चला है 4/3 समय तक चला है वो इसकी वैल्यू है। और आपसे क्या पूछा गया है, चाल पूछा गया है। तो देखो हमारे पास 5 आ चुका है, दूरी आपको जो दे रखी है वो पूरी दूरी दे रखी है।
तो समय भी हमें पूरा निकालना पड़ेगा। पाँच अनुपात की वैल्यू इतनी है, पूरा समय कितना हो चुका है, बारह हो चुका है, तो बारह की वैल्यू निकालनी है। तो एक अनुपात की वैल्यू कितनी आ चुकी है, चार बटे तीन, नीचे पाँच आ जाएगा और ये आ चुकी है एक अनुपात की वैल्यू। और यदि बारह की बात की जाए तो कितना हो जाएगा, चार इंटू सात बटे तीन बटे पाँच। ये आ चुका है आपका समय आ चुका है। ये थोड़ा सा सरल होता है तो सरल कर लो इसको, अट्ठाईस बटे पंद्रह आ जाएगा इस प्रकार से। ये आपका समय आ चुका है, पूरा समय इतना लगा है दूरी में, कितना दूरी चला है टोटल बत्तीस किलोमीटर चला है। तो चाल कितनी हो जाएगी, चाल हो जाएगी बत्तीस बटे जो समय लगा है अट्ठाईस और पंद्रह आपका ऊपर आ जाएगा, चार सात है अट्ठाईस। ये थोड़ा सा यहाँ पर गलत आ रहा है, देखो समय हो चुका है इतना, फिर पाँच से डिवाइड कर दिया, नीचे कितना आएगा पंद्रह आ जाएगा और ऊपर कितना आएगा, ऊपर सात ने आके बारह आएगा यहाँ पर। तो चार को जब हम बारह से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा, ये आपका अड़तालीस हो जाएगा, ठीक है, अड़तालीस हो जाएगा। अब आप यहाँ पर यदि अड़तालीस से डिवाइड करते हो, ठीक है, अड़तालीस इंटू पंद्रह इस प्रकार से हो चुका है। सरल करें अब, यदि आठ से काटते हो तो ये कितने बार जाएगा, चार बार जाएगा, ये आठ से काटते हो तो छः बार जाएगा, और थोड़ा सरल करोगे तो ये दो आ जाएगा, ये आपका तीन आ जाएगा। तीन से यदि इसको काटोगे तो पाँच आ जाएगा, यहाँ पर आपका कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। दस आ चुका है। चाल कितनी आ चुकी है, दस किलोमीटर प्रति घंटा आ चुकी है। इस प्रकार से आपको करना है। आगे बात करते हैं, सवाल नंबर तीन दे रखा है आपको। तो हमें अभी तक पूछा जाता था x plus one upon x का मान सिंपल दे दिया जाता था, ठीक है, और पूछा जाता था x plus one upon x square का, मगर यहाँ पर आपको कोस के रूप में दे दिया गया है। तो यदि ये k की वैल्यू है तो x square plus one upon x square क्या होता है, के स्क्वायर माइनस टू, ये हमारा फॉर्मूला होता है। अब देखो k का मान कितना दे रखा है, टू कॉस थीटा दे रखा है, मान रखोगे आप यहाँ पर तो कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा आ जाएगा, माइनस का टू आ जाएगा। अब दो दोनों में से कॉमन ले लोगे, two cos square theta minus one हो चुका है। अब ये जो टू कॉस स्क्वायर थीटा होता है ये किसके बराबर होता है, ये हमारा कोस टू थीटा होता है। कोस टू थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, एक तो होता है two cos square theta minus one होता है। यदि साइन की बात करें तो one minus sine square theta होता है। यहाँ देखो थीटा डबल है, यहाँ सिंगल है, इस प्रकार से आधा कौन है। अब एक होता है cos square theta minus sine square theta, इस तीन रूप के अंदर होता है। तो हमारे पास देखो सबसे पहला रूप है, तो इसको आप क्या लिख दोगे, कोस टू थीटा लिख दोगे। टोटल कितना हो चुका है, इतना ही मान आ चुका है, two cos two cos theta, two cos two theta.
ये मान आ चुका है आपका। कहाँ पर मिल रहा है? ऑप्शन नंबर तीन हो चुका है हमारा आंसर। सवाल नंबर छः की बात करते हैं, ये दे रखा है एक्स वाई का मान बताना है। तो देखो यदि यहाँ पर पहली इक्वेशन के अंदर यदि आप देखते हो तो क्या है कि जो बेस यदि सेम है तो पावर जुड़ जाएगी, यानी तीन की पावर यहाँ पर x plus Y हो चुकी है और मैं नौ को क्या लिख लिख सकता हूँ, तीन की पावर दो लिख सकता हूँ, यानी तीन का स्क्वायर। तो यहाँ से हमें क्या मिला कि x plus Y बराबर कितना हो जाएगा, दो के बराबर हो जाएगा। एक इक्वेशन मिल चुकी है। दूसरे की बात करें, यहाँ पर देखो मैं पच्चीस को क्या लिख दूँ, पाँच की पावर दो लिख दूँ और ऊपर x है तो पावर से पावर आपस में मल्टीप्लाई हो जाती है। तो ये हो चुका है आपका एक तो पाँच की पावर टू एक्स हो चुका है, एक पाँच की पावर वाई हो चुका है, बराबर छः सौ पच्चीस को भी लिख देते हैं कि पाँच की पावर चार हो चुका है। यहाँ से मुझे क्या मिला कि टू एक्स प्लस वाई बराबर मेरा कितना हो जाएगा, चार के बराबर हो जाएगा। ये हो चुका है। अब आपको देखो क्या करना है, दो इक्वेशन मिल चुकी है तो दो वैल्यूज आप निकाल सकते हो। यदि दो इक्वेशन है तो दो वैल्यू, एक इक्वेशन है तो एक वैल्यू निकाल सकते हो। तो ठीक है, दो इक्वेशन है हमारे पास, मैं थोड़ा सा इसको तोड़ लेता हूँ। ठीक है, तोड़ोगे या तो आप क्या करो दूसरे में से पहली घटा दो, इस प्रकार से भी सॉल्व कर सकते हो। मैंने इसको इस प्रकार से लिखा, x plus x plus y बराबर चार लिख दिया है। अब देखो x plus Y का मान कितना दे रखा है तो वो हम यहाँ पर लिख देंगे दो। यदि आप इस प्रकार से लिखते हो तो बराबर चार आ जाएगा, तो x का मान यहाँ से हमारे पास आ चुका है, दो आ चुका है। अब आपके पास x का मान दो आ चुका है, आप पहली इक्वेशन में यदि रखते हो x का मान दो प्लस तो y का मान आ जाएगा, y का मान कितना आ जाएगा, यहाँ से जीरो आ जाएगा। यहाँ पर लिख देते हैं मान रखने पर, ठीक है, इस प्रकार से आ चुका है। तो x का मान दो आ चुका है, y का मान जीरो आ चुका है। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, तीन हो जाएगा। आगे बढ़े, सवाल नंबर सात की बात करते हैं। चतुर्भुज की चार भुजाओं का अनुपात दे रखा है आपको, परिमाप दे रखा है। देखो अब परिमाप आपको सिंपल फॉर्म में पता होना चाहिए क्या होता है। जो बाहर की बाउंड्री होती है, कोई भी आकृति हो, बाहर की जो बाउंड्री होती है उसी को हम परिमाप कहते हैं। ठीक है, तो चतुर्भुज में क्या हो जाएगी, चतुर्भुज कुछ इस प्रकार से होगा, जिस भी प्रकार से होगा, तो ये चारों भुजाओं का योग करना है आपको। ठीक है, तो ये हमारा हो गया, मान लिया कि इस प्रकार से एक चतुर्भुज दे रखा है आपको, तो उस अनुपात में किस किस अनुपात में है, इस प्रकार से अनुपात में है, तो हम कह देंगे एक चार एक्स हो गई, एक पाँच एक्स हो गई, एक छः एक्स हो गई और एक सात एक्स हो गई, और सबका योग किसके बराबर हो जाएगा, एक सौ छिहत्तर के बराबर हो जाएगा। चार को पाँच में जोड़ोगे तो आपका नौ आता है, ठीक है, और किसी तरीके से देखो इनको जोड़ोगे तो ग्यारह आएगा और उनको जोड़ो ग्यारह आएगा, तो टोटल बाईस हो चुका है। यानी कि बाईस एक्स की वैल्यू आपके पास एक सौ छिहत्तर आ चुकी है। यदि मैं ग्यारह का भाग देता हूं तो मेरे पास कितना आ जाएगा, सोलह आ जाएगा, दो का और दोगे तो कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा आपका।
आठ आ चुका है इसका मान। अब देखो हमारे पास x का मान आठ आ चुका है, सबसे बड़ी भुजा पूछिए कितनी थी, सबसे बड़ी भुजा सात एक्स थी, तो सात एक्स का मान कितना हो जाएगा, सात इंटू आठ बराबर कितना हो जाएगा, छप्पन हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। सवाल नंबर ग्यारह की बात करते हैं। खुदरा विक्रेता एक थोक व्यापारी से पंद्रह कलमों के अंकित मूल्य पर बीस कलम खरीदता है। क्या कह रहा है कि देखो अंकित मूल्य कितनी कलमों का, बीस, पंद्रह कलमों का अंकित मूल्य बीस कलमों को खरीदता है अंकित मूल्य पर, यानी कि बीस कलमों के क्रय मूल्य के बराबर है। तो देखो बीस कलमों का क्रय मूल्य सीपी कॉस्ट प्राइस पंद्रह कलमों के एसपी के बराबर है, ये चीज़ कह रहा है वो, ये चीज़ आपको नोट करनी है। मैन बस यही लाइन थी, यदि इसको आप डिकोड कर लिया ना तो बाकी सवाल में कुछ भी नहीं है। तो ये हो चुका है। तो यहाँ से मुझे सी पी एस पी का रेशियो पता चल चुका है कितना हो जाएगा। आप उल्टा कर दो, देखो सी पी के नीचे पंद्रह लाओगे और इसके नीचे बीस को लिया, इस प्रकार से हो चुका है, ये रेशियो हो चुका है आपका। थोड़ा और सरल करोगे तो तीन अनुपात चार हो जाएगा, तीन अनुपात पाँच हो जाएगा, तीन अनुपात पाँच हो जाएगा। तो ये आपका रेशियो आ चुका है। आगे बात करते हैं सवाल में आगे क्या दिया गया है। यदि वह इन बीस कलमों को एक परसेंट की छूट पर बेचता है, देखो अब आपके पास सीपी आ चुका है, एमपी आ चुका है, यानी मार्क प्राइस आ चुका है, और सेलिंग प्राइस की बात करते हैं क्या है, ये आपका तीन है, ये पाँच दे रखा है आपका, पाँच ही होगा ना। देखो तीन, यदि मैं पाँच का भाग दिया तो तीन, ये चार आएगा यहाँ पर, तो ये चार हो चुका है। अब देखो एक परसेंट की छूट पर बेचता है वो, यानी मार्क प्राइस जितना है उस पर एक परसेंट की छूट पर बेचता है। अब देखो इसको हम डाटा को आसान करने के लिए पीछे दो दो जीरो मान लेते हैं, ठीक है, कि मेरा सीपी तीन सौ है तो मार्क प्राइस कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा। एक परसेंट की छूट देता है तो एक परसेंट कितने के बराबर होगा, पीछे से दो जीरो हटा दो, चार के बराबर होगा। तो चार यदि आप इसमें से घटाते हो तो तीन सौ छियानवे आ जाता है। तो मेरा सेलिंग प्राइस आ चुका है तीन सौ छियानवे, कॉस्ट प्राइस है तीन सौ। तो अब हमें अनुपात ये लाभ प्रतिशत निकालना है। लाभ कितना हो जाएगा, नाइन्टी सिक्स हो जाएगा यदि आप इसको घटाते हो। नाइन्टी सिक्स परसेंटेज में पूछा है कितना है, ठीक है, तो ये आप कर दो। तीन का भाग दोगे तो कितना आ जाएगा, तीन ती है, तीन दूनी बत्तीस आ चुका है। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, एक हो जाएगा। सवाल नंबर बारह की बात करते हैं। किसी दिए गए कार्य को पूरा करने में इमरान को ग्यारह दिन लगते हैं। एक तो है इमरान, एक है ताहिर और तीसरा है अमला। इसको ग्यारह दिन लगते हैं, इसको पंद्रह दिन लगते हैं, इसको तेरह दिन लगते हैं। ये तो आ चुका है इनका समय का अनुपात, ठीक है, लगते हैं। एक साथ काम करते हुए वे कार्य को पूरा करते हैं, तो इसके लिए उन्हें उन्हें 2012 का भुगतान होता है। तो इमरान का हिस्सा बताना है, कहने का मतलब। तो देखो इफिशियंसी का जो रेशियो होता है या एक दिन का काम का रेशियो होता है वो समय का उल्टा होता है, समय का उल्टा होता है। तो समय का रेशियो यदि ये है तो इफिशियंसी का रेशियो क्या हो जाएगा, इनको उल्टा लिख दो आप, एक बट्टे ग्यारह लिख दो, एक बट्टे पंद्रह लिख दो, एक बट्टे तेरह लिख दो, ये हो चुका है, ये हो चुका है। और इनका योग आपको दे रखा है 2015 के बराबर। तो हम क्या करते हैं, इनका इनका योग आपको 2015 के बराबर दे रखा है, तो एक बट्टे ग्यारह की वैल्यू पूछी है आपसे। तो मैं इनका यदि योग करता हूँ कितना आ जाएगा, आप यदि इनको सरल करते हो तो सवाल थोड़ा सा लंबा हो जाएगा कि आप सोचो कि मैं इनको भिन्न से हटा दूं, क्योंकि कोई भी आपस में कॉमन नहीं आ रहा है। तो जब आप एलसीएम लोगे तो ग्यारह पंद्रह तेरह संख्याएं आ जाएगी और बड़ी बड़ी संख्याएं आ जाएगी। तो आप क्या करो सिंपली, वैसे तो आपको करना ही पड़ेगा। तो देखो इन तीनों का यदि हम एलसीएम लेते हैं तो कितना आएगा, ग्यारह पंद्रह तेरह आ जाएगा। तो पहली संख्या को यदि करते हो तो कितनी आ जाएगी एलसीएम लेने के बाद, ये आ जाएगी आपकी बाकी दो बची हुई संख्याएं तेरह, ये आपका आ जाएगा ग्यारह इंटू तेरह और ये आ जाएगा आपका ग्यारह इंटू पंद्रह। इस प्रकार से हो चुका है। यदि मैं इनको बिन से हटाता हूँ तो इस प्रकार से आ चुका। मैंने क्या किया, एलसीएम लेके एलसीएम लिया इनका और जो अंश अंश आया उनको रख ली। अब देखो इन तीनों का योग है ना वो आपको 2012 के बराबर दे रखा है, तो सॉल्व और करना पड़ेगा। ये इन दोनों का गुणनफल कितना हो जाएगा, ये आपका 195 हो जाएगा। यहाँ पर बीच में 12 है, एक सौ तैंतालीस हो जाएगा। ये आपका 13 आता है, 13 का स्क्वायर 196 में से 4 घटाओगे ये 165 हो जाएगा। इतना हो चुका है। अब देखो आपको इनको जोड़ आपको दे रखा है, तो सबसे पहले इनको जोड़ लेते हैं 195, एक सौ तैंतालीस और एक सौ पैंसठ इस प्रकार से। ये पाँच और पाँच दस और एक तेरह हो चुका है। इसके बाद में बात करते हैं ये दस और दस बीस की जीरो, दो आई हासिल, ये पाँच सौ तीन आ चुके। तो देखो अब क्या है कि 503 की वैल्यू आपको कितनी देर की है, इन तीनों का योग 503, 503 की वैल्यू आपको 2012 दे रखी है, तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहाँ से चार आ जाएगी। और आपसे पूछा गया है कि इमरान का हिस्सा जो कि एक सौ पचानवे है, तो चार को एक सौ पचानवे से आप मल्टीप्लाई करते हो, चार पाँच बीस, दो आई हासिल, चार निम छत्तीस और दो अड़तीस का आठ, तीन आई हासिल, चार और तीन सात, सात सौ अस्सी आ जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा हो चुका है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा।
सवाल नंबर चालीस की बात करते हैं। दो धनात्मक संख्याओं का गुणनफल आपको इतना दे रखा है और एक संख्या दूसरे संख्या की एक बटे पंद्रह वे हिस्से के बराबर है, तो दोनों संख्याएं ज्ञात कीजिए। यानी कि मैं मान लेता हूँ मेरी संख्या पहली संख्या ए और दूसरे को यदि बी मानता हूँ तो दोनों का गुणनफल कितने के बराबर हो चुका है, इतना हो चुका है, ठीक है, इतना हो चुका है। अब इसके बाद में कह, कह रहा है वो कि एक संख्या दूसरी संख्या की एक बटे पंद्रह के बराबर है, तो इस कंडीशन को भी हम लिख लेते हैं। क्या कहेंगे कि एक संख्या दूसरी संख्या बी थी उसकी एक बटे पंद्रह के बराबर है। यहाँ से मुझे क्या पता चला कि जो संख्याओं का अनुपात है ए अनुपात बी, ठीक है, वो कितने के बराबर हो चुका है, एक अनुपात पंद्रह के बराबर हो चुका है। या कह दूं कि मेरी पहली संख्या x है तो दूसरी संख्या पंद्रह एक्स है, ठीक है। यहाँ से हमारे पास दोनों संख्याएं आ चुकी है कि एक संख्या अनुपात है एक बटे पंद्रह, तो मैं कहूँगा एक संख्या मेरी यदि x है तो दूसरी संख्या पंद्रह एक्स है। इस प्रकार से कह सकते हैं। गुणनफल आपको दे रखा है तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं क्या पॉइंट सिक्स पॉइंट सिक्स सभी बराबर है, तो हम यहाँ से चेक नहीं कर सकते हैं, ऑप्शन से तो नहीं ले सकते हैं। तो अब क्या करना पड़ेगा हमें, अब देखो ए इंटू बी बराबर तो दे रखा है और यहाँ से ए और बी की वैल्यू हो चुकी है। आप ये वैल्यू इस इक्वेशन नंबर एक में रख दोगे तो क्या आ जाएगा आपके पास, पंद्रह एक्स स्क्वायर आ जाएगा। पंद्रह एक्स स्क्वायर बराबर कितना दे रखा है, इतना दे रखा है। तो यहाँ से आप एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकाल सकते हो <clears throat> कितनी आ जाएगी, पंद्रह का भाग दोगे तो चार आ जाएगा, दो के बाद दशमलव थी तो लगा दिया है। एक्स का मान यहाँ से कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट टू आ जाएगा। आपके पास एक्स का मान आ चुका है तो दोनों संख्याएं आप बता सकते हो कि मेरी एक संख्या क्या थी, x थी, यानी कि जीरो पॉइंट टू हो गई, दूसरी संख्या पंद्रह इंटू जीरो पॉइंट टू हो गई। तो ये आपका मल्टीप्लाई करने पर तीस हो जाता है, एक के बाद दशमलव लगानी है कि थ्री पॉइंट और जीरो पॉइंट टू, ये आपकी संख्याएं हो चुकी है। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। सवाल नंबर चौवालीस की बात करते हैं। एक बार में तीन सिक्के उछाले गए, कम से कम एक हेड आने की प्रायिकता। तो सबसे पहले बात करते हैं कि एक सिक्के की प्रायिकता कितनी होती है हेड या टेल आने की। देखो सिक्के के अंदर दो पृष्ठ होते हैं, एक हेड होता है और टेल होता है। तो देखो सिक्के पे हेड या टेल आने की प्रायिकता, देखो हम कह देते हैं हेड की हेड आने की या टेल आने की प्रायिकता कितनी होती है, ये होती है एक बटे दो, क्योंकि टोटल घटनाएं कितनी है, या तो हेड आ सकता है या टेल आ सकता है, किसी एक का आना तो ऊपर एक हो चुका है, नीचे दो हो चुका है, टोटल घटनाएं तो एक बटे दो हो चुका है। अब देखो कम से कम एक हेड आने का मतलब क्या है, कम से कम एक हेड आने का मतलब क्या है, कि या तो एक बार हेड आया होगा, या दो बार हेड आया होगा, या तीन बार हेड आया होगा, तो ये सारी घटनाएं शामिल है। या हम इसका उल्टा भी ले सकते हैं कि ऐसी घटनाएं जिसमें एक बार भी हेड नहीं आया है वो घटा देते हैं वन में से। टोटल प्रायिकता वन के बराबर होती है, किसी की भी टोटल प्रायिकता वन के बराबर होती है, उसमें से यदि हम घटा दें कौन से, कि जिसमें एक बार भी हेड नहीं आया है, यानी कि तीनों बार हमारे क्या आए हैं, टेल आए हैं, ठीक है, तीनों बार क्या आए हैं, टेल आए हैं। ऐसी प्रायिकता कर देते हैं जिसके अंदर तीनों बार टेल आए, ये प्रायिकता वन में से यदि घटा देते तो बाकी बचा हुआ प्रायिकता ऐसी है जिसमें कम से कम एक बार तो हेड जरूर आया है। तो आप ये निकालिए, तो निकालते हैं। देखो प्रायिकता की बात करते हैं कि वन माइनस तीनों बार टेल आने की, तो देखो पहले बार लिख देता हूँ एक बार, तीन सिक्के उछाले गए, या फिर इसको इस प्रकार से लिख दो कि हम्म कि टेल आया, फिर टेल आया, फिर भी तीसरी बार भी टेल आया, ये प्रायिकता घटानी है। तो देखो वन माइनस पहली बार कितना वन बाई टू घटाओगे, दूसरी बार भी टेल आने की प्रायिकता वन बाई टू है और तीसरी बार भी वन बाई टू है। तो ये आपका टोटल कितना हो चुका है, आठ हो चुका है। आठ माइनस एक करोगे तो कितना हो जाएगा, ये आपका सात बटे आठ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा हो चुका है, दो हो चुका है। दूसरा मेथड देखो आप उस प्रकार से भी कर सकते थे, मगर उसके लिए आपको पहले कंडीशन देखनी पड़ेगी। देखो हेड आने की प्रायिकता कौन कौन सी हो सकती है, कि मान लिया कि एक बार हेड आए केवल, ठीक है, पहली कंडीशन तो ये है, और दूसरी और तीसरी बार बाकी दो में कि मान लिया पहली बार हेड आया, दूसरी बार टेल आया, तीसरी बार भी टेल आया, एक बार की बात कर रहे हैं कि केवल एक बार हेड आए। और क्या हो सकता है कि पहली बार टेल आया, दूसरी बार हेड आया, फिर टेल आया, या फिर इस प्रकार से हो सकता है। ये हो चुका है। अब यदि बात करते कि दो हेड आए, क्योंकि कम से कम एक हेड की बात कर रहे हैं तो दो तो आ सकते हैं। मान लिया पहले दो कंडीशन में हेड आ गया, या फिर पहले टेल आया उसके बाद भी दो कंडीशन में हेड आ गया, या फिर पहले और लास्ट में हेड आ गया, बीच में टेल आ गया, तो ये भी तीन कंडीशन बन सकती है कि कम से कम एक बार हेड तो आया ही है। और बात करते हैं या फिर तीनों बार हेड आ चुका है, टोटल कितनी कंडीशन हो चुकी है, तो सात हो चुकी है। तो देखो हम कहेंगे कि सात इंटू साठ इंटू यदि प्रायिकता की यहाँ से निकालते हैं तो कितनी हो जाएगी, आप लिखोगे प्रायिकता बराबर हो जाएगा ये आपका सात कंडीशन बन रही है टोटल, तीन ये, तीन ये और एक ये, तो टोटल सात इंटू इंटू हेड कह दो या दोनों बराबर है इसलिए हमने ऐसा लिख लिया है यहाँ। तो सात इंटू एक बटे दो कर दोगे आप, कितना आ जाएगा सात इंटू।
ठीक है, यहाँ पर आप एक प्रायिकता निकालोगे, किसी एक की निकाल लो और उसको सात से मल्टीप्लाई कर दो। कहने का मतलब यही, तो एक की निकालोगे तो कितना आएगा, ये हेड था, ये टेल था और फिर टेल था, इस प्रकार से था तीन, पहले हेड फिर टेल फिर टेल। थोड़ा सा और साफ लिखना पड़ेगा, जगह नहीं है, देखो नीचे लिख देते हैं। किसी एक की प्रायिकता निकाल दो आप और फिर उसको सात से मल्टीप्लाई कर दो। मान लिया पहले पहले की प्रायिकता निकाल देता हूँ, क्योंकि सबकी प्रायिकता बराबर आने वाली है, क्योंकि हेड की भी आने की प्रायिकता एक बट्टे दो होती है और टेल की भी उतनी होती है। तो हम कह देंगे कि सात कंडीशन बनी है मेरी, ठीक है, इस प्रकार से। और इसको मल्टीप्लाई किया कि हेड आया फिर टेल आया फिर टेल आया, इस प्रकार से। तो सात इंटू बात करते हैं, सात इंटू ये आपके एक बट्टे दो इंटू एक बट्टे दो इंटू एक बट्टे दो, इस प्रकार से करोगे तो ये आपका सात बट्टे आठ आ जाएगा। ये हो चुका है आपका। तो ये दोनों तरीके हैं, पहला वाला तरीका ज़्यादा आसान है, दूसरे में आपको जोड़े बनाने में टाइम लगेगा। बात करते हैं सवाल नंबर सत्तावन की। दो संख्याओं का योग आपको चार सौ चौंतीस है, उनका महत्तम समापवर्त्य आपको इकतीस दे रखा है। संख्याओं के कितने युग्म बनाए जा सकते हैं? तो देखो क्या कहा गया है कि दो संख्याएं दे रखी है। मान लिया जब भी आपसे एच सी एफ या एल सी एम का सवाल में आपको संख्याएं यदि माननी है तो क्या मानोगे, A X plus B X, यानी कि एक पार्ट उनमें कॉमन मानना है। जो ये कॉमन पार्ट है वही तो हमारा एच सी एफ है। तो मैं कह दूंगा जो मेरा एक्स है ना वही इसके बराबर होगा, ठीक है। तो एक संख्या हो चुकी है इकतीस से और दूसरे का मान यदि एक्स की तरफ रखा तो इकतीस बी, ये हो चुकी है। दोनों का योग करोगे तो इकतीस कॉमन आ जाएगा, ए प्लस बी बराबर मेरा कितना दे रखा है, चार सौ चौंतीस दे रखा है, इस प्रकार से दे रखा है। तो ए प्लस बी मेरा यहाँ से कितना आ जाएगा, एक बार भाग दोगे हो आप और चार बार जाएगा, उसके बाद में इकतीस आ जाएगा, फिर यहाँ पर two one two one two four आएगा जिसमें चार बार भाग जाएगा। तो ए प्लस बी का मान कितना आ चुका है मेरा, चौदह आ चुका है। यदि मेरा ए प्लस बी बराबर यदि चौदह आया तो मैं क्या क्या वैल्यू इसकी जगह रख सकता हूँ, ऐसी वैल्यू हमको लेनी पड़ेगी जिनमें से बाकी कुछ भी कॉमन नहीं आए। यानी इनके टुकड़े करोगे ना जब आप, तो सहभाज्य टुकड़े होने चाहिए, सहभाज्य टुकड़े होने चाहिए कि उनमें से कुछ भी कॉमन नहीं आए। यदि देखो अब मैं ए और बी की वैल्यूज़ लेता हूँ, चौदह और एक ले सकते हैं हम, ठीक है, फिर एक कम कर दोगे तेरह करोगे तो यहाँ पर कितना ले सकते हैं, चौदह और एक कैसे ले सकते हो, योग करना है, तेरह लोगे तो एक आ जाएगा। तो यदि मैं सम संख्या लेता हूँ तो यहाँ पर बारह लिया तो यहाँ पर कितना आएगा, दो आएगा, और यहाँ से दो कॉमन आ रहा है। हमारा कॉमन बस कुछ भी नहीं आना चाहिए क्योंकि एच सी एफ कॉमन आ चुका है। उसके अलावा यदि और कुछ कॉमन आता तो एच सी एफ में ही होता, तो हमारा कोई भी जिसमें से कॉमन आ रहा है वो जोड़ा काउंट नहीं किया जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर दो कॉमन आ रहा है, दो कॉमन आ रहा है, इसलिए ये नहीं होगा। अब हमें अगला देखते हैं, तो यानी कि सभी विषम विषम संख्याएं लेनी पड़ेगी। ग्यारह ग्यारह, फिर यहाँ पर कितना हो गया आपका, तीन हो गया। उसके बाद में दस वाला आता है, वो नहीं होगा। नौ की बात करते हैं तो नौ लेते हो तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। उसके बाद में यदि मैं सात लेता हूँ तो यहाँ पर सात आ जाएगा। यहाँ से भी कितना कॉमन आ रहा है, सात कॉमन आ रहा है दोनों में से, तो ये भी नहीं होगा मेरा जोड़ा। तो कितने जोड़े बन चुके हैं आपका, एक, ये आपका एक जोड़ा बन चुका है, ये आपका दो जोड़ा बन चुका है और ये तीन बन चुका है। इन तीनों में से कुछ भी कॉमन नहीं आना चाहिए, तो तीन जोड़े इस प्रकार के हो सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। आगे बात करते हैं सवाल नंबर अड़सठ की। तीन अभाज्य संख्याओं को आरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाना है, यानी कि घटते हुए क्रम में, सबसे पहले बड़ी संख्या, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी। यदि पहली दो संख्याओं का गुणनफल मान लेते हैं इस प्रकार से हमारी तीन संख्याएं हैं घटते हुए क्रम में, तो पहली दो संख्याओं का गुणनफल आपको कितना दे रखा है, ये आपको 323 दे रखा है। अन्य दो संख्याएं कौन सी हो गई, बी इंटू सी हो गई, उनका गुणनफल आपको कितना दे रखा है, 221 दे रखा है। अब मैं क्या करता हूँ, यदि इसमें इसका भाग दूंगा तो बी से क्या होगा, बी कट जाएगा। तो ऐसा ही यहाँ पर होगा, यदि हम भाग देंगे तो किसका रेशियो आ जाएगा हमारे पास, किसका रेशियो आ जाएगा, ये ए अनुपात सी का रेशियो आ जाएगा, ठीक है। और, और तीनों की तीनों अभाज्य संख्याएं हैं, तो अब आप इसके अंदर भाग किसका दोगे, आप कैसे पता चलेगा, क्योंकि ये क्या है कि अभाज्य संख्याओं का गुणनफल है। तो आप ऑप्शन का सहारा ले लीजिए, सबसे पहले छोटे ऑप्शन से भाग दो, उसके बाद में उससे बड़े से भाग दो, फिर फिर इससे और फिर इससे, तेईस से। तो मैंने जब तेरह का भाग दिया तो बत्तीस, बत्तीस तीन के अंदर जब आप भाग दोगे तो तेरह का भाग नहीं जाएगा, आप भाग दोगे छब्बीस आएगा, छब्बीस आएगा, फिर छः तिरसठ बचेगा, भाग नहीं जाएगा। हमें पता चल चुका है कि पहला ऑप्शन कट चुका है। फिर आप ऑप्शन नंबर चार की बात करते हो, ऑप्शन नंबर चार सत्रह है, सत्रह का जब आप इसके अंदर भाग दोगे ना तो ये आपका सत्रह एक बार जाएगा, ठीक है, फिर सत्रह, सत्रह एक बार जाएगा और पंद्रह पंद्रह तीस होता तो ये पंद्रह बन चुका है, एक सौ तिरपन, तो सत्रह एकम सत्रह, सत्रह निम्मे इतना हो चुका है, इंटू सत्रह, ये इसके टुकड़े हो चुके हैं, ठीक है। अब नीचे क्या होगा, या तो उन्नीस होगा या सत्रह होगा। अब देखो बीच वाला कॉमन है, ठीक है, तो सबसे बड़ी संख्या ऊपर दिखाई दे रही है आपको उन्नीस है, तो नीचे टुकड़े क्या हो जाएंगे सत्रह और उससे छोटे, तो भाग दे के देख लो सत्रह का, सत्रह एकम सत्रह, सत्रह एकम सत्रह गया, ठीक है। फिर उसके बाद में कितना बचा, पाँच एक इक्यावन, यानी कि नीचे टुकड़े हो चुके हैं सत्रह इंटू एक इंटू तीन, तो ये आपका कट गया, ठीक। जो कटा वो क्या था हमारा, बीस संख्या थी। अब आपके पास उन्नीस, दो अभाज्य संख्याओं का रेशियो आ चुका है जो आपस में नहीं कट सकते, तो हम कहेंगे कि जो हमारा ऊपर वाला है पहली संख्या हो चुकी है वो उन्नीस है, लास्ट वाली संख्या हमारी कितनी हो चुकी है, तेरह हो चुकी है, और बीच वाली संख्या जो कटी थी वो हमारी सत्रह हो चुकी है। तो ये आपके पास तीन अभाज्य संख्याएं आ चुकी है। आपसे कौन सी सबसे बड़ी पूछी है, तो ए का मान पूछा गया जो कि ऑप्शन नंबर तीन हो गया है। ये हो चुका। सवाल नंबर इकहत्तर की बात करते हैं। ढाई हजार की धनराशि पर साढ़े आठ परसेंट वार्षिक दर पर एक मार्च दो हज़ार अठारह से बारह मई दो हज़ार अठारह तक की अवधि के लिए साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। अब देखो एक मार्च से लेकर इतना हमें ब्याज ज्ञात करना है, तो सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक कितने दिन होते हैं। तो मार्च की बात करते हैं तो इकतीस दिन होते हैं क्योंकि एक मार्च से स्टार्ट किया है। उसके बाद में मार्च के बाद में अप्रैल आता है, अप्रैल में तीस दिन होते हैं। अप्रैल के बाद में मई आता है और मई के अंदर कितने तारीख तक है, बारह तारीख, तो मई के बारह दिन ही लेने हैं आपको। मार्च पूरा हो गया, अप्रैल पूरा हो गया और मई कितना हो गया, बारह दिन हो गए। इन सबको यदि आप जोड़ते हो तीस और तीस साठ और दस सत्तर हो जाएगा, सत्तर और तीन तिहत्तर हो जाएगा, यानी तिहत्तर दिन का ब्याज हमें निकालना है। और आपको जो ब्याज दर दी गई है वो पूरे साल की दी गई है, ठीक है, पूरे साल की दी गई है। तो कितनी दी गई है, आठ से एक बट्टे चार, भिन्न में चेंज करते हैं तो वो यह आपका तैंतीस बट्टे चार हो जाएगा। ये कितने की है, बारह महीने की है, बारह महीने या फिर हमें दिन में दे रखा है तो दिन में लिखना पड़ेगा आपको, यानी कि तीन सौ पैंसठ दिन की दर आपको कितनी दी गई है, तैंतीस पॉइंट चार परसेंट दी गई है। तो एक दिन की दर कितनी हो जाएगी, तैंतीस बट्टे चार और तीन सौ पैंसठ से आप भाग दे दोगे नीचे तो ये एक दिन की दर हो गई। तो तिहत्तर दिन की दर कितनी हो जाएगी, तैंतीस बट्टे चार इंटू तिहत्तर बट्टे तीन सौ पैंसठ, ये आपके पास तिहत्तर दिन की हो गई। यदि आप इसको काटोगे तो ये एक से पाँच बार कट जाएगा, यानी कि दर आपकी तैंतीस बटे बीस परसेंट आ चुकी है तिहत्तर दिन की दर, ठीक है। अब आपके पास राशि है, दर भी है, ब्याज निकाल सकते हो। तो पच्चीस सौ का बस आप आपको तैंतीस पॉइंट बीस परसेंट निकालना है और परसेंट का साइन हटाओगे तो नीचे क्या एक और सौ आ जाएगा, दो जीरो से ये आपकी दो जीरो कट जाएगी, इतना आ चुका है। अब देखो ये बीस है ना, पाँच से कट जाएगा चार बार, ये बीस पच्चीस पाँच से पाँच बार कट जाएगा। जब आप पाँच तीन पंद्रह होते हैं और ग्यारह से मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ पैंसठ आता है, चार से भाग देना है तो चार चौक सोलह हो जाएगा, चार एकम चार हो जाएगा, उसके बाद में दो बार आठ जाएगा, फिर पाँच, इकतालीस पॉइंट पच्चीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा, तीन आ जाएगा।
सवाल नंबर छिहत्तर, तीन परसेंट नमक युक्त एक विलयन में पाँच लीटर मात्रा में दो लीटर वाष्पित हो जाता है, तो शेष विलयन में नमक की मात्रा बतानी है। यानी कि जब पाँच लीटर विलयन था ना, तो लीटर को मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, मिलीलीटर में कर लेता हूँ, तो कितना आ जाएगा, तीन जीरो, ये मिलीलीटर में आ चुका है, यानी कि एम एल में आ चुका है। अब इसका तीन परसेंट यदि आप निकालते हो, नमक की बात करते हैं, तीन परसेंट यदि आप इसका निकालते हो कितना आ जाएगा, तो तीन परसेंट यदि आप इसका निकालोगे, देखो एक परसेंट की बात करते हैं, पीछे से दो जीरो हटा दो, पचास हो चुका है, पचास एक परसेंट की वैल्यू तो तीन परसेंट की वैल्यू डेढ़ सौ हो जाएगी। तो नमक तो अभी भी डेढ़ सौ रहने वाला है, लेकिन दो लीटर उठ गया है, यानी कि तीन हज़ार एम एल अब बचा है। तो तीन हज़ार का डेढ़ सौ कितना होगा ये हमें बताना है। तो डेढ़ सौ तीन हज़ार का कितना होगा ये आपको बताना है। तो जो दो जीरो से दो जीरो कट जाएगी, एक और ये कट जाएगी, आपके पास कितना आ चुका है, ये आपका पास पाँच परसेंट। पहले कितना था, तीन परसेंट था, अब कितना हो गया, पाँच परसेंट हो गया। ऑप्शन नंबर आपके पास तीन हो गया। सवाल नंबर अस्सी, मूल बिंदु से रेखा चार x plus three y plus six बराबर जीरो की दूरी ज्ञात कीजिए। अब देखो किसी बिंदु से, मूल बिंदु का मतलब होता है जीरो जीरो। अब मान लिया कि ये तो मूल बिंदु दे रखा है, लेकिन किसी भी बिंदु मान लिया ए बी है, ए बी है या ए बी तो दे रखा होगा, मान लिया बिंदु है मेरा एक्स वन वाई वन, ठीक है, एक्स वन वाई वन मान लिया, ठीक है। तो इस बिंदु से, इस बिंदु से या एक्स वन वाई वन की बजाय आप एक्स वन वाई वन ही मान लो, बिंदु है, और बिंदु से रेखा की दूरी कह दो या रेखा की लंबवत दूरी कह दो। जब भी ऐसा दिया है कि बिंदु से रेखा की दूरी, तो इसका मतलब है कि लंबवत दूरी होती है। तो बिंदु ये दे रखा है आपको, तो इसकी रेखा से दूरी, रेखा का समीकरण होता है A x plus B y plus C बराबर जीरो। इससे दूरी बतानी है कितनी है, तो वो लंबवत दूरी की बात चल रही है। दूरी, या यहाँ पर लिख देता हूँ मैं लंबवत दूरी, एक ही बात है, ये हो चुका है। तो फॉर्मूला क्या होता है इसका, दूरी या लंबवत दूरी का फॉर्मूला क्या होता है, ये आपका होता है कि देखो ऊपर पूरी की पूरी जो इक्वेशन है उसके अंदर बिंदु रखोगे आप A x one B y one plus C और इसके मोड लगा दो। मोड का मतलब जो बाहर आएगा लास्ट में वो प्लस में आएगा, और नीचे अंडरूट में क्या करोगे A square plus B square कर दो, ये हो चुका है। अब आपके पास बिंदु क्या है, जीरो जीरो है, तो एक्स वन का मान जीरो रखोगे तो पहली जो ये टर्म्स है वो जीरो हो चुकी है, दूसरी टर्म्स भी जीरो हो चुकी है। सी का मान कितना है, छः दे रखा है आपको, तो वो छः आ जाएगा, इस प्रकार से आ जाएगा। नीचे बात करते हैं तो चार है, ए का मान स्क्वायर करोगे कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, तीन का स्क्वायर करोगे तो नौ हो जाएगा, ये हो चुका है। और यहाँ पर मोड था तो छः बाहर आएगा तो छः ही बचेगा। नीचे बात करते हैं तो अंडरूट पच्चीस का पाँच आ जाएगा, तो ये छः बटे पाँच आ चुकी है आपकी दूरी। ऑप्शन नंबर कौन सा हो चुका है, तीन हो चुका है। तो ये फॉर्मूला याद कर लेना, ये एक नया सवाल है, ये सवाल अभी तक पीछे जितने भी सेट थे उनमें नहीं था। आगे बात करते हैं सवाल नंबर इक्यासी की बात करते हैं। एक वर्त की त्रिज्या बतानी है आपको, इक्वेशन ये दे रखी है, तो ये इक्वेशन किस रूप में होती है यदि वर्त की बात की जाए, इक्वेशन का रूप होता है x square plus y square plus two g x plus two f two f y plus c बराबर जीरो, ये रूप होता है इक्वेशन का। जहां पर केंद्र क्या होता है, केंद्र क्या होता है, माइनस जी माइनस एफ, ये केंद्र होता है। और त्रिज्या की यदि बात की जाती है तो वो क्या होती है आपकी, वो होती है जी का स्क्वायर प्लस सी का, जी का स्क्वायर प्लस एफ का स्क्वायर और माइनस सी का स्क्वायर, इस प्रकार से होता है। जी का स्क्वायर प्लस एफ का स्क्वायर और माइनस सी का स्क्वायर, ये होता है आपका त्रिज्या। अब आपसे त्रिज्या पूछी गई है तो सबसे पहले हमें जी और एफ का मान निकालना पड़ेगा। तो आप सबसे पहले केंद्र निकालोगे। केंद्र कैसे निकालते हैं, केंद्र कैसे निकालते हैं, आप जी और एफ का मान निकालोगे तो देखो जो भी एक्स का गुणांक दे रखा है उसको आधा करोगे और माइनस लगा दोगे, यानी माइनस सात बट्टे दो हो चुका है। इसी प्रकार से y का निकालना है, यानी कि f का मान निकालना है तो y का जो गुणांक है उसको आधा करोगे और माइनस लगा दो, ये आपका y आ चुका है, f आ चुका है। तो हमारे पास केंद्र आ चुका है। अब त्रिज्या निकालोगे तो जी स्क्वायर इसका स्क्वायर करोगे, यानी सात बट्टे दो का स्क्वायर करोगे तो कितना आ जाएगा, फोर्टी नाइन बट्टे चार आ जाएगा। इसी प्रकार से एफ का स्क्वायर करोगे ये आपका चार आ जाएगा, और सी स्क्वायर करोगे नौ का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका, ये आ जाएगा इक्यासी आ जाएगा, इक्यासी आ जाएगा। अब देखो इसका आपको क्या करना है, अंडरूट लेना है पूरे का, कितना आएगा ये आपका यहाँ पर सी स्क्वायर नहीं होगा, केवल सी होगा, ठीक है। ये भी यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो आपके पास नौ था और सी का मान नौ था तो ये आपका यहाँ पर नौ आ जाएगा। अब आप इनको यदि घटाते हो तो कितना आता है आपका, माइनस पाँच आता है, तो उनचास माइनस उनचास बटे चार माइनस पाँच आ जाएगा। अब आपको करना क्या है, एलसीएम लोगे बीस आ गया, बीस में से फोर्टी नाइन यदि घटाते हो तो कितना बच जाता है, ऊपर ट्वेंटी नाइन बच जाता है, नीचे कितना आ जाता है, चार आ जाता है। ये आपका मान आ चुका है एलसीएम लेने पर। तो कौन सा हो जाएगा, अब यदि देखो नीचे ऊपर वाले का तो कुछ भी नहीं आएगा तो अंडरूट, लेकिन जो चार है उसको हम बाहर ले सकते हैं, उसका अंडरूट कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो इस प्रकार से भी लिख सकते हो। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, एक हो जाएगा। सवाल नंबर बयासी की बात करते हैं। एक ताश की गड्डी में यादृच्छिक रूप से एक पत्ता निकाला जाता है, उसका जो कार्ड निकाला गया फेस कार्ड होने का, यानी कि उसके ऊपर कोई ना कोई चित्र बना होने का, फेस कार्ड का मतलब यानी कि राजा रानी या इस प्रकार से कुछ भी उस पर बना हुआ है, ठीक है, तो वो बताना है कि उसकी प्रायिकता कितनी है। तो देखो हम बात करते हैं ताश की गड्डी में टोटल कितने पत्ते होते हैं, तो मैं कहूँ कि बावन पत्ते होते हैं। अब देखो प्रत्येक उसमें जैसे कि चार भागों में बटे होते हैं, ईंट के अंदर होता है, ईंट हो गई, चीड़ी हो गई और इसी प्रकार से होते हैं। तो तेरह तेरह के अंदर डिवाइड होते हैं प्रत्येक पत्ते, तेरह तेरह के अंदर होते हैं इस प्रकार से। अब तेरह तेरह के अंदर होते हैं प्रत्येक के, यानी कि चीड़ी के पंद्रह हो चुके हैं, पान के पंद्रह हो चुके हैं, काले पान के पंद्रह हो चुके हैं, इसी प्रकार से। तो अब देखो तेरह पत्ते जो होते हैं उनकी बात करते हैं, उनमें से तीन पत्ते होते हैं ना वो फेस कार्ड होते हैं, फेस कार्ड लिख देते हैं इस प्रकार से, फेस कार्ड होते हैं। और एक जो पत्ता होता है वो इक्का होता है, इक्का, ठीक है। और बाकी पत्ते हो गए तेरह में से यदि आप चार को घटाते हो बाकी पत्ते आपके नौ होते हैं, ये हो गए। इसी प्रकार से यहाँ पर भी फेस कार्ड कितने हो जाएंगे, इसी प्रकार से तीन फेस कार्ड हो जाएंगे, एक इक्का हो जाएगा और बाकी पत्ते जीरो से लेकर एक से लेकर नौ तक हो जाएंगे। जीरो और क्या होता है, एक से ये आपके नौ तक होते हैं, ठीक है, ये हो जाएंगे, ये हो गए, ये हो गए। अब देखो बात करते हैं, ये आपके ताश के पत्ते यहाँ पर भी इसी प्रकार से हो जाएंगे, बाकियों के अंदर भी। अब फेस कार्ड यहाँ से टोटल कितने हो गए हैं, देखो यहाँ से भी लिख देते हैं थ्री एफ सी, यहाँ से भी फेस कार्ड की बात करें तो तीन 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 कितने हो चुके हैं टोटल फेस कार्ड की यदि बात की जाए तो ये आपके बारह हो चुके हैं, फेस कार्ड बारह हो चुके हैं, टोटल पत्ते बावन हैं। प्रायिकता पूछी गई है कि मैंने एक पत्ता निकाला और वो फेस कार्ड हुआ, इसकी प्रायिकता बतानी है। तो टोटल कितने पत्ते हैं तो नीचे लिख देंगे बावन, ठीक है। उनमें से घटित होने वाली घटनाएं यानी कि बारह में से कोई भी एक पत्ता आ सकता है तो ऊपर बारह लिख दोगे। सरल करो इसको, कितने से कटेगा ये, तीन से, तीन से कट जाएगा क्या, नहीं कटेगा।
बावन चार से कट जाएगा तो ये ऊपर तीन आ जाएगा, बावन काटा तो नीचे तेरह आ जाएगा, तीन बट्टे तेरह हो चुका है। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो हमारा एक पेपर कंप्लीट हो चुका है। शिफ्ट टू की बात कर रहे हैं। सबसे पहला सवाल सवाल नंबर दो है, ये आपको एक दिया गया है, इसका मान बताना है। तो देखो यहाँ पर अंडररूट के अंदर है और यहाँ पर सिंपल और एक बट्टे दो है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले जब मैं यहाँ पर देखता हूँ कि ये अंडररूट सिक्स आठ है तो मेरे को इसको कुछ तोड़ना पड़ेगा। पहले आप बाईस को ऐसा का ऐसा रहने दो, इसको क्या करो कि मुझे बनाना है A square plus B square plus two A B रूप बनाना है। तो सबसे पहले ये जो टू ए बी है अंडरूट वाला है, इसको मैं बनाऊंगा टू ए बी में। तो एक तो टू को छोड़ देता हूँ, ठीक है, कहाँ से निकलेगा, आठ से निकलेगा, बाकी बचा चार और अंडरूट सिक्स, इस प्रकार से लिख सकते हैं इसको, ठीक है, हमने इसको इस प्रकार से लिख दिया। अब इसका मतलब क्या है कि ये तो मेरा दो हो चुका है, ये मेरा ए हो चुका है और ये बी हो चुका है। तो जो ये बाईस है ये A square plus B square का योग होगा, इसका मतलब ये A square plus B square का योग होगा। तो A square plus B square का योग आपको बाईस दे रखा है, ए का मान चार है तो यहाँ पर हमें कितना रखना पड़ेगा, सोलह, और छः का स्क्वायर अंडरूट छः का स्क्वायर छः हो जाएगा, दोनों का योग बराबर बाईस आ रहा है। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं सोलह, यानी कि बाईस को मैंने तोड़ा चार के स्क्वायर में प्लस अंडरूट छः का स्क्वायर किया प्लस टू अंडर टू चार और ये छः इस प्रकार से हो चुका है, और पूरे का क्या है, हाफ। अब देखो जो अंदर बना है वो क्या बन चुका है, चार प्लस अंडरूट छः का होल स्क्वायर बन चुका है, और उसके बाहर आपको एक बट्टे दो दे रखा है। अब देखो पावर आपस में क्या हो जाती है, मल्टीप्लाई हो जाती है, यानी कि चार अंडरूट छः की पावर दो इंटू एक बट्टे दो हो चुकी है, तो ये कट के आपकी कितनी आ जाएगी, चार प्लस अंडरूट सिक्स, इतना मान आ जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, दो हो जाएगा। सवाल नंबर बारह की बात करते हैं, एक सिलेंडर का आयतन दे रखा है आपको, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल दे रखा है, इसकी ऊंचाई पूछी गई है। आयतन दे रखा है, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल दे रखा है, ऊंचाई पूछी गई है। सबसे पहले आयतन की बात करते हैं, क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच दे रखा है, जो कि कितना होता है, पचपन डबल जीरो दे रखा है। दूसरी बात वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल की, ये आपको दे रखा है pi R, pi R H, pi R H, two pi R H, जो कि आपको कितना दे रखा है, चौवालीस सौ दे रखा है। देखो यदि मैं इसको डिवाइड करता हूँ, दोनों को आपस में डिवाइड करता हूँ तो क्या होगा, पाई से पाई कट जाएगा। देखो पाई आर स्क्वायर एच बटे टू पाई आर एच, इनको आपस में डिवाइड किया जाता है तो इधर तो हो जाएगा पचपन सौ बटे चौवालीस सौ और इधर इतना हो जाएगा। अब देखो पाई से पाई कट जाएगा, एक आर से आर कट जाएगा, उसके बाद में एच से एच कट जाएगा।
ठीक है, पाई से पाई कट गया, तो यहाँ से डबल जीरो से डबल जीरो कट गई, तो आर बटे टू का मान आपके पास कितना आया, ये आपके पास पाँच बटे चार आ चुका है। या हम कहें दो को उधर ले जाएं, दो को उधर ले जाएं, ले जाओगे तो कितना आ जाएगा, आर का मान आ जाएगा आपका दस बटे चार आ जाएगा। सरल करने पर ये आपका पाँच बटे दो आ जाएगा। इतना आ चुका है हमारे पास आर का मान। आर का मान आ चुका है। हमसे क्या पूछा गया है, ऊंचाई पूछी गई है, तो आप किसी भी इक्वेशन में रख दो। दूसरी वाली इक्वेशन में रखता हूँ मैं, टू पाई आर एच है, चौवालीस सौ के बराबर है, आर का मान हमारे पास पाँच बटे दो आ गया। आप रखोगे दो इंटू बाईस बटे सात करोगे, फिर आर का मान पाँच बटे दो इंटू एच बराबर चौवालीस डबल जीरो ये हो चुका है। तो ये चौवालीस से कट जाएगा। उसके बाद में आपका क्या बचा, एच का मान मेरे पास बचा, इधर तो सौ बचा, इधर पाँच नीचे आ जाएगा, सात ऊपर चला जाएगा, दो भी ऊपर चला जाएगा। पाँच से काटोगे तो कितना बार जाएगा, ये बीस बार जाएगा। बीस इंटू सात इंटू दो हो चुका है। तो सात चौका अट्ठाईस और एक जीरो लगा दो, दो सौ अस्सी सेंटीमीटर हो चुका है। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, तीन हो जाएगा। सवाल नंबर चौदह की बात करते हैं। इस प्रकार से दिया गया आपको मान निकालना है। जब आप पहले का एलसीएम लेते हो तो कितना आ जाएगा, ये आपका x प्लस टू बटे एक्स प्लस वन इस प्रकार से आ जाएगा। दूसरे का लेने पे क्या आ जाएगा, x प्लस थ्री आ जाएगा, नीचे x प्लस टू आ जाएगा। तीसरे का लेने पर ऊपर x प्लस फोर नीचे x प्लस थ्री, यानी कि ऊपर वाला नीचे वाले से एक ज़्यादा है हर बार, ठीक है। और इसी प्रकार से चलते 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 क्या चार ही पद है, तो चौथे का कितना हो जाएगा, इतना हो जाएगा। इस प्रकार से हो चुका है। अब देखो ये x plus two x plus two से कट जाएगा, ये इस पे कट जाएगा, ये आपस में कट जाएंगे। बचा क्या आपके पास, एक तो x प्लस पाँच बचा और एक x प्लस वन बचा, इतना बच गया। ये आपको कौन से ऑप्शन में मिल रहा है, ऑप्शन नंबर चार में मिल रहा है, तो ये हमारा ऑप्शन हो गया। आगे बात करते हैं, देखो अट्ठाईस नंबर सवाल दे रखा है, x का मान बताना है। तो सबसे पहले आप देखो इधर जो बड़ा वाला अंडरूट है इसको यदि सॉल्व करते हो तो क्या होगा, ठीक है, कि इसको यदि मैं सॉल्व करता हूँ तो मेरा कितना मान आएगा। तो जब आप इसको अंडरूट लोगे, अंडरूट यदि लेते हो तो 100 इस पे भी है और इसके ऊपर भी है। तो सबसे पहले हमें क्या करते हैं कि इसके ऊपर भी है और इसके ऊपर भी है, दोनों के ऊपर है और ये दोनों संख्याएं गुणन में है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, यदि मैं इसका अंडररूट लेता हूँ तो दोनों साइड आप स्क्वायर कर दो, यदि इधर स्क्वायर करता हूँ तो इतने का इतना पड़ा रहेगा और यहाँ पर आपके पास अंडरूट पच्चीस भाग एक्स है। इधर यदि आप स्क्वायर किया तो कितना हो जाएगा, ये चार सौ चौरासी हो जाएगा, चार सौ चौरासी हो जाएगा। तो ये आपस में क्या है, अब कट चुके हैं। आपके पास कितना मान बचा, ये मान बच चुका है अब आपके पास। अब आपको क्या करना है, ये मान आपके पास बच चुका है, ठीक है। तो अब इसका मान किसके बराबर आया, पच्चीस भाग एक्स का मान वन के बराबर आया है। दोनों साइड वापस से स्क्वायर करोगे तो ये पच्चीस भाग को मैं यदि नीचे ले जाऊं इस प्रकार से भी लिख सकता हूं, बटे वन के बराबर है। तो x का मान कितना आ जाएगा, बराबर पच्चीस के आ जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। सवाल नंबर चौंतीस की बात करते हैं। एक छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें एक सौ छियासठ जोड़ने पर प्राप्त संख्या इनसे विभाजित करने पर तीन शेष बचता है। देखो वो कह रहा है कि x plus छोटी सी संख्या इसके अंदर जोड़ने पर फिर इसको इन संख्याओं से यदि विभाजित किया जाता है तो तीन शेष बचता है। तो क्या करना पड़ेगा हमें, सबसे पहले इनका एलसीएम लेना पड़ेगा। इनका यदि मैं एलसीएम लेता हूं तो कितना आता है, एक तो आपके पास नौ आ जाएगा, एक चार आ जाएगा, दो की सबसे बड़ी पावर, और एक पाँच और बचेगा हमारे पास। तो इन सब का मल्टीप्लिकेशन आएगा तो आप चार पाँच नौ चौक छत्तीस हो जाएगा। छत्तीस को जब पाँच से मल्टीप्लाई करते हो तो एक सौ अस्सी आ जाएगा, ठीक है। एलसीएम आ चुका है तो ये किसके बराबर आएगा, हम कहेंगे कि एक सौ अस्सी प्लस तीन शेष बचा, यानी यहाँ पर आप एक y मान लो प्लस तीन। अब सबसे छोटी संख्या बात की है तो y का मान एक रख दो, आप एक ही रख दो तो एक सौ अस्सी प्लस तीन हो जाएगा। यहाँ से एक सौ तिरासी आ चुका है, यानी कि एक सौ तिरासी के बराबर होगा कौन सा मान, x plus एक सौ छियासठ। तो x का मान क्या होना चाहिए, आप इसको इधर ले जाइए, एक सौ तिरासी माइनस एक सौ छियासठ करोगे, घटाने पर आपका कितना आ जाएगा, सत्रह आ जाएगा। तो x का मान कितना हो चुका है, सत्रह हो चुका, सत्रह हो चुका है। यह आपका ऑप्शन नंबर तीन हो गया है। इसके बाद में बात करते हैं पचास नंबर सवाल की। यदि इस प्रकार से दे रखा है, आपको x का मान निकालना है तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो और बाहर वाले दोनों को मल्टीप्लाई कर दो। बाहर वाले दो को सबसे पहले अंदर वाले दो को मल्टीप्लाई करते हैं तो यह आ जाएगा, और बाहर वाले दो को मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका ये आ चुका है पाँच का स्क्वायर लिख दो इसको, और इसको मैं पच्चीस का स्क्वायर लिख देता हूँ, दोनों को लिख दिया। तो अब यदि मैं अंडरूट लेता हूँ, इधर एक्स स्क्वायर है, इधर भी इस प्रकार से स्क्वायर है, इधर एक्स आ जाएगा, इधर यदि अंडरूट लेते हो आप तो यहाँ पर आपके पास पाँच बचेगा और यहाँ पर ये आपका स्क्वायर था तो पच्चीस बच जाएगा।
उल्टा कर देते हैं, x बराबर कितना आ जाएगा, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन ये हो चुका है, x बराबर 125 आ चुका है, ऑप्शन नंबर दो हो चुका है। सवाल नंबर 59 की बात करते हैं। किसी मूलधन पर 10% वार्षिक ब्याज की दर पर दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ चौपन रुपये है। अब देखो दो वर्ष की बात नहीं की है, उसने कहा है कि केवल दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना एक सौ चौपन दे रखा है, तो मूलधन ज्ञात करना है। अब यदि हम बात करें कि मूल चक्रवृद्धि ब्याज की बात है, एक साल का ब्याज यदि दस परसेंट है, दूसरे साल भी ब्याज की दर कितनी होती है, दस परसेंट होती है। यदि हम कंपाउंड करते हैं, दो साल की बात करते हैं, दो साल के ब्याज की बात करते हैं कि दो वर्ष के ब्याज की बात करते हैं तो कितना होता है, कंपाउंड करोगे आप इक्कीस परसेंट होता है। यानी कि पहले वर्ष तो दस परसेंट मिल रहा था, फिर इक्कीस का मतलब क्या है, यदि पहले वर्ष तो दस परसेंट मिल रहा था तो दूसरे वर्ष ग्यारह परसेंट मिला होगा, इसका मतलब ये है, ठीक है। कि यदि मैं पहले वर्ष मेरा कितना है, पहले वर्ष तो दर वही रह, वही ब्याज रहता है जो कि साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज पहले वर्ष का बराबर होता है। यानी पहले वर्ष की दर थी दस परसेंट, टोटल इक्कीस परसेंट आई है दो साल की। इसका मतलब जो दूसरे वर्ष की है, दूसरे वर्ष की बात करते हैं, दूसरे वर्ष की दर अरे वो कितनी हो गई है, यानी कि ग्यारह परसेंट हो गई है। आप इक्कीस में से दस घटाओगे पहले वर्ष की दर को, ठीक है, ये लिख देते हैं प्रथम वर्ष की दर, ठीक है। इस प्रकार से घटाओगे तो कितना आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा आपका, ग्यारह आ गया। बस आपको अब ग्यारह परसेंट दिया गया, यानी कि मेरी यदि राशि x है, इसका ग्यारह परसेंट आपको कितना दे रखा है, मैं कहूँगा एक सौ चौपन के बराबर दे रखा है। तो x बराबर सभी संख्याओं को इधर ले जाते हैं, ग्यारह नीचे आ जाएगा, सौ ऊपर आ जाएगा। ग्यारह से यदि आप इसको सोल्व करते हो तो ये आपका चौदह बार जाएगा इंटू सौ, ये बराबर चौदह सौ हो जाएगा। यानी कि मूलधन आपका कितना आ चुका है, चौदह सौ रुपये आ चुका है, चौदह सौ रुपये आ चुका है, इतना हो जाएगा। तो ये कौन सा है हमारा ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। इस प्रकार से सवाल नंबर चौरासी की बात करते हैं। नीचे दिए गए चित्र का अवलोकन करें और सम समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालें। अब देखो समलंब चतुर्भुज सबसे पहले तो क्या होता है, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, वो होता कैसा है, यानी कि उसके अंदर दो भुजाएं तो क्या होती है, समांतर होती है। ये वाली भुजा और ये वाली भुजाएं समांतर होती है लेकिन बराबर नहीं होती है। कहने का मतलब समांतर होती है लेकिन बराबर नहीं होती और बाकी दो भुजाएं असमान होती है, ठीक है, इस प्रकार से है। तो देखो जो समांतर, इसका क्षेत्रफल क्या होगा, यदि ये ए है ये बी है और इनके बीच की जो हाइट है वो एच मान लिया, तो एक बटे दो into A plus B into H, ये समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है। अब देखो इस चित्र को जब आप देखते हो तो कौन सी दो भुजाएं आपको समांतर दिखाई देती है? एक तो ये भुजा दिखाई दे रही है, एक ये भुजा दिखाई दे रही है, यानी कि इसको जैसा हमने बनाया है उससे थोड़ा सा इसने 90 के एंगल पे घुमा दिया है, ठीक है। तो यानी कि ये दो भुजाएं समांतर है, तो इनके बीच की ऊंचाई क्या हो जाएगी, ये वाली इनके बीच की ऊंचाई हो जाएगी, ठीक है। ये इनके बीच की ऊंचाई हो गई, ये दो भुजाएं समांतर हो गई। तो हमारा ए का मान मान लो इतना आ चुका है, बी का मान ये हो चुका है, और ये हमारी क्या हो चुकी है, ऊंचाई हो चुकी है। ऊंचाई आपको निकालनी पड़ेगी। देखो पंद्रह दे रखा है, नौ दे रखा है। पंद्रह की यदि बात करते हैं, ये पंद्रह को यदि मैं तोड़ता हूँ तो क्या हो जाएगा, यदि तीन से भाग दिया है, इसमें तीन से भाग दोगे तो कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। इसमें तीन से भाग दोगे तो नौ में तीन आ जाएगा। तो यहाँ पर भी कितना आ जाएगा, ये तीन हो चुका है, ये चार हो चुका है, ये पाँच हो चुका है। भाग किससे दिया था हमने, पाँच से दिया था, यानी कि ये हमारा किससे दिया था, तीन से दिया था, इधर भी तीन से दिया था, तो चार इंटू तीन कितना हो जाएगी, ये भुजा मेरी बारह हो जाएगी, ठीक है, बारह हो गई है। तो हाइट आपकी कितनी आ चुकी है, बारह। हमने क्या किया कि देखो हमारे पास एक समकोण आ चुका है, समकोण आ चुका है। हम जानते हैं किस रेशियो में होते हैं ये, तीन चार पाँच के रेशियो में भी होते हैं। अब आपको क्या किया है कि इधर भी तीन से मल्टीप्लाई कर दिया है, इधर भी तीन से मल्टीप्लाई कर दिया है, तो इधर भी तो तीन से मल्टीप्लाई होगा। ये आपको पंद्रह के बराबर दे रखा था, ये नौ के बराबर दे रखा, तो ये मेरा बारह के बराबर हो जाएगा। इसलिए ऐसा है कि ट्रिपलेट में क्या होता है, यदि तीन चार पाँच दे रखे हैं, जो भी ट्रिपलेट यदि दे रखा है, अब यदि प्रत्येक संख्या से मैं इसको एक समान संख्या से तीनों को मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरा ट्रिपलेट चेंज नहीं होगा, यानी वो भी एक ट्रिपलेट होगा, चाहे मैं इसको किसी से भी मल्टीप्लाई करूं। यदि एक्स से करता हूं तीनों को एक्स से, पाँच से करता हूं तो यदि तीनों को पाँच से किया तो वो भी ए, वो भी तीनों जो संख्या आएगी वो भी ट्रिपलेट होगी। तो इस प्रकार से हो चुका है। अब आपके पास मान आ चुका है हाइट का भी, तो एक बट्टे दो, दो भुजाओं का योग कितना हो जाएगा, एक एक आपकी नौ है, एक आठ है, आठ और नौ कितना हो जाएगा, आठ और नौ कितना, आठ और आठ सोलह और एक सत्रह हो जाएगा। हाइट कितनी हो चुकी है, बारह हो चुकी है, यहाँ से मुझे पता चल चुका है। भाग दोगे, दो का भाग बारह में दोगे छः आ जाएगा। छः इंटू सत्रह को मल्टीप्लाई करने पर कितना आता है, एक सौ दो के बराबर आता है। यह आपका मान हो चुका है, क्षेत्रफल आ चुका है। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, चार हो जाएगा। ये हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने इम्पोर्टेंट सवाल जो कि शिफ्ट वन और शिफ्ट टू के अंदर चार मार्च को पूछे गए थे उनको डिस्कस कर लिया है। हमारा आज का पेपर कंप्लीट हो चुका है। कैसा लगा ये कमेंट में बताना, अच्छा लगा तो आप लाइक कर सकते हो। Thank you दोस्तों, मिलते हैं इसी प्रकार के एक और पेपर के साथ।